कमल हसन जो कि तमिल इंडस्ट्री के वन ऑफ the legendary एक्टरों में से एक हैं, जिन्होंने बॉलीवुड में भी काफ़ी धमाकेदार फिल्म दी है, चाची 420 जैसी। जी हाँ दोस्तों, लेकिन इनकी लास्ट फिल्म में कुछ ज़्यादा कमाल नहीं कर पा रही हैं, जिसके बाद कमल हसन खड़े हो चुके हैं, फिर से तैयार हो चुके हैं अपनी बड़ी बड़ी फिल्मों को। अब वो ना तमिल में नहीं, पैन इंडिया लेवल पर रिलीज कर रहे हैं अपनी सारी फिल्मों को। अब ये फिल्में कौन सी होने वाली है उन सबको जानने के लिए तो आपको हर बार की तरह एक छोटा सा ही काम करना होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। तैयार कर दो प्रेस। कमल हसन की जो पहली फिल्म आ रही है वो आ रही है विक्रम, जो कि एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करें लोकेश कंगराज, जो कि कैथी मास्टर जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म पहले ही बना चुके हैं, जिसके लीड रोल में आपको नजर आने वाले कमल हसन, फहद फासिल, विजय सेतुपति और साथ ही साथ कैमियो अपीयरेंस में आपको सूर्या भी दिखाई देने वाले हैं। यानी कि तीन बड़े कलाकार एक और कैमियो में ले लिया, यानी कि फिल्म काफी ज्यादा गजब होने वाली है, क्योंकि इसका ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है, जो देखने के बाद काफी लोगों को देखो स्टोरी समझ में नहीं आई, लेकिन इसका एक्शन और थ्रिल देख के तो हर कोई डर ही गया, यानी कि फिल्म काफी ज्यादा जबरदस्त होने वाली। इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं खुद कमल हसन, यानी कि राजकमल फिल्म इंटरनेशनल के बैनर तले इस फिल्म को बनाया जा रहा है, जिसे 3 जून को रिलीज किया जाएगा सिनेमा घरों में, जो आपको तमिल के साथ हिंदी, इंग्लिश, कन्नड़ा, मलयालम भाषा में भी देखने को मिलने वाली है और तेलुगु में तो मिल ही जाएगी। जी हाँ दोस्तों, यानी कि पैन इंडिया रिलीज हो रही है 3 जून को ये।
Vikram vikram
नेक्स्ट फिल्म होने वाली है indian2, जो कि क्राइम थ्रिलर ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करें एस शंकर, जो कि सिक्वल होने वाला है इंडियन का ही, जिस फिल्म को डायरेक्ट एस शंकर ने ही किया था 20 साल पहले। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फिल्म के अंदर लीड रोल में आपको कमल हसन, काजल अग्रवाल, सिद्धार्थ, रकुल प्रीत, साथ में नयनतारा और भी काफी सारे कलाकार नजर आने वाले हैं, जो सपोर्टिंग एक्ट में होंगे, कुछ कैमियो अपीयरेंस में भी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं इस फिल्म को ना जब से अनाउंस किया गया है ये फिल्म कंट्रोवर्सी में फंस चुकी है, कुछ केसों के बीच ये फंस चुकी है, जिस वजह से इस फिल्म को रिलीज किया शूट भी ढंग से नहीं होने दिया जा रहा था। लेकिन हाँ, अब फाइनली इसका केस ओवर होने जिसे काफी बड़े बजट यानी कि 210 करोड़ के बजट में बनाया जा रहा है, जो कि पैन इंडिया फिल्म होने वाली है। जिस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं कमल हसन, एस शंकर और लाइका प्रोडक्शन के बैनर तले इस फिल्म को बनाया जा रहा है, जिसे रिलीज किया जाना है 18 नवंबर 2022 को पैन इंडिया लेवल पर। दोस्तों नेक्स्ट फिल्म होने वाली है Papanasam2, जो कि एक ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे जीतू जोसेफ, जिसके लीड रोल में आपको नजर आने वाले हैं कमल हसन, नाथिया और निवेदा थॉमस। जिस फिल्म की shooting Kamal Haasan सन vikram release होने के बाद ही तुरंत स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि इस फिल्म की जो रिलीज डेट है वो पहले ही काफी आगे रख दी गई थी, जो रख दी गई थी अप्रैल 2023, यानी कि इस फिल्म को बनने में काफी टाइम है, जिसमें आपको भर भर के द्वारा से क्राइम ड्रामा दिखाया जाने वाला और ये फिल्म भी काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है अपने पहले पार्ट की तरह ही। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फिल्म को जो रिलीज किया जाना है वो 2023 के अप्रैल में किया जाना है, जिसकी शूटिंग हाल फिलहाल यानी कि विक्रम की रिलीज होने के बाद ही स्टार्ट कर दी जाएगी। दोस्तों ये फिल्म भी एक पैन इंडिया फिल्म होने वाली है। हालांकि जो इसका पहला वर्जन था वो केवल तमिल में ही था, लेकिन इसे भी अब कमल हसन सर करने वाले पैन इंडिया लेवल पर रिलीज। बात करेंगे नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है NTR 31, जो कि एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करें प्रशांत नील, जो कि के जी एफ 1, के जी एफ 2 और हाल फिलहाल में सलार में लगे हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फिल्म के लीड रोल में आपको एन टी आर यानी कि जूनियर एन टी आर सर और कमल हसन नजर आने वाले हैं। और आपको बता दें इसके अंदर एन टी आर एक हीरो के रोल में नजर आएंगे, वहीं पर कमल हसन का आपको इसके अंदर एक दमदार विलन वाला रूप दिखाई देने वाला है, जिस फिल्म को बनाया जा रहा है माइथ्री मूवी मेकर के बैनर तले, जिसे रिलीज किया जाना है 2024 में, जो एक पैन इंडिया फिल्म ही होने वाली है, क्योंकि भैया एनटीआर भी अब पैन इंडिया में एंट्री मार चुके हैं। एनटीआर थर्टी आ रही है और NTR 31 भी पैन इंडिया ही आने वाली है। अब बात करेंगे इनकी नेक्स्ट और लास्ट फिल्म जो होने वाली है thevar magan 2, क्राइम एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे महेश नारायण, जिसके लीड रोल में आपको कमल हसन, फहद फासिल नजर आने वाले हैं। और ये फिल्म सीक्वल होने वाला उन्नीस सौ बानवे में आई फिल्म तेवर मगन का, जो कि 5 टाइम भाई नेशनल अवार्ड भी जीत चुकी है और ऑस्कर में लिस्ट हो चुकी है। यानी कि आप समझ सकते हो फिल्म का कॉन्सेप्ट कितना दमदार रहा होगा। और इस फिल्म का जो अनाउंसमेंट है वो 2019 में कर दिया गया था, लेकिन कोरोना के चलते देखो काफ़ी सारी फिल्म डिले हुई हैं, जिनमें से ये भी हो चुकी है। लेकिन हाँ, अब इस फिल्म की जो रिलीज डेट है उसे अनाउंस किया गया है, जो जाकर है 2024 में। यानी कि इस फिल्म को जो प्रोड्यूस कर रहे हैं वो कमल हसन सर कर रहे हैं, यानी कि राजकमल फिल्म इंटरनेशनल के बैनर तले इस फिल्म को बनाया जाएगा, जिसे रिलीज किया जाना है 2024 में, जो कि अब पैन इंडिया लेवल पर रिलीज होने वाली है। तो ये थी कमल हसन सर की आने वाली फिल्म है। इनमें से कौन सी फिल्म का आपको इंतजार कमेंट में जरूर बताइएगा। मुझे ना सबसे ज़्यादा जो इंतजार है वो इंतजार है indian2 का और थेवर मगन। और आपको किसका लिख दो यार कमेंट में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।